वाट्स अप दोस्तो मेरा नाव मैं इशान और एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल इशान टेक वॉर्ल्ड पे और इस वीडियो में दोस्तो हम अनलाइस करेंगे आइफोन 12 के एक डमी पीस को तो दोस्तो ओविसली 12 अपे तक लांच भी नहीं हुआ इसका कुछ भी नहीं आया लेकिन एक डमी जो है ना दोस्तो एक concept उसका देखने को मिला है हमें तो उसी के बारे में दोस्तो हम एनलाइस करेंगे उसके डिजाइन के बारे में उसको लुक के बारे में तो प्लीज दोस्तो इस वीडियो को आखे तक देखना और बिना वीडियो देखें कमेंट मत करना प्लीज थमनेल टाइटल के बेसिस के ओपर कमेंट मत करना पूला वीडियो देख लीजे उसके बाद में जो भी आपके suggestions रहेंगे definitely comments column is absolutely free for you तो चले दोस्तो फिर स्टार्ट करते है वीडियो को so without further ado let's get started तो दोस्तो आइफोन 11 के launch के बाद में company upset है आइफोन 12 launch करने के लिए और इसी के साथ है सबसे पहले दोस्तो जो है आपको मालूम है कि बहुत सारे concept निकल के आती है जो कि आइफोन 4 से स्टार्ट हो गयते मतलब आने वाले phone के बारे में concept आ जाती है पहले से पहली तो दोस्तो एक dummy concept जो निकल के आया है आइफोन 12 करके किस तरकी का जो आइफोन 12 देखने के लिए हमें मिल सकता है तो वो concept देखने के बाद दोस्तों मैंने कुछ 5 चीज़े जो है इसमें पॉइंट आउट की है यह मेरा opinion है आपको opinion इसमें differ कर सकता है तो आपना opinion जो है वो comments कॉलम में बता देना या जो भी कोई भी iPhone expert इस वीडियो को देख रहा है तो obviously वो अपना opinion सामने लख सकता है सबसे पहले दोस्तों मैं बात करूँगा display के बारे में तो front में अगर आप देखेंगे तो iPhone 12 में आपको notch देखने के लिए मिल सकता है तो वो notch में नहीं मिलेगा बलके महाँ पर आपको ura drop display देखने के लिए मिल सकता है या तो आपको water drop notch देखने करिए मिल सकता है लेकिन दोस्तों ऐसा नहीं हुआ है और आपको मालूम है कि iPhone 11 जो है वो notch display के साथ में launch हुआ है तो यहां पर भी दोस्तो ऐसा बताया जा रहा है कि notch display के साथ में भी iPhone 12 आपको देखने के लिए मिल सकता है साथे में दोस्तो बात करेंगे अगर phone के side design के बारे में तो right side में जोना आपको power button देखने के लिए मिल सकता है और वहीं पर left side में आपको volume rocker इस phone भी देखने के लिए मिल सकता है बात करूँगा दोस्तो इसके side corner के हिसाब से दोस्तो अगर आप ध्यान से देखेंगे iPhone 12 के dummy piece है उसके side corners को अगर आप ध्यान से देखेंगे और बस इसको मिलेट के आपर analyze कर सकते हैं जब तक के कुछ और information leak नहीं हो जाती इस phone के बारे में इस phone में इस dummy phone में बहुत एक अजीब सी चीज देखी है फिलाल के लिए मतलब एक नई सी चीज बोल सकते है आप अगर आप left side के lower half की body को देखेंगे महाँ पर आपको एक connector नजर आएगा आप दोस्तों यह connector है किस लिए यह नहीं मालुम है ऐसी को information leak out हुई नहीं है कि किस लिए जोने यह connector है और किस काम में आएगा लेकिन दोस्तों sources से ऐसा पता लगा है कि शायद कोई accessory को connect करने के लिए इस option को महाँ पर दिया गया होगा लेकिन अभी तक दोस्तों officially कोई announcement है नहीं इस बार में दोस्तों हम confirm कुछ नहीं बता सकते और obviously दोस्तों जो पाँच भी चीज मैंने इसमें analyze की है वो है इसका rare camera तो दोस्तों rare में अगर आप देखेंगे तो आपको triple camera setup इसमें देखने के लिए मिल जाएगा बिल्कुल उसी तरीके से जिस तरीके से आपको iPhone 11 Pro और iPhone 11 Pro Max में देखने के लिए मिलता है camera situation तो बिल्कुल सेम जगा पर और उसी तरीके से camera situated है और उसी तरीके का alignment भी है camera का और उतना ही camera का bump भी है वैसे तो जो भी points है दोस्तों पूरी को पूरे 5 points यह मेरे opinion थे obviously आपकी एसाब से कुछ अलग opinion हो सकता है अभी तो phone को launch होने में काफी time है तकरीबन 8-9 बहने का time है यह एक साल भी जा सकता है तो यह तो starting ही है concept की अभी companies में और ज़्यादा changes कर सकती है तो please आप video को देखने के बात में यह मत बोल देना क्या है रहसा नहीं होगा वैसा नहीं होगा यह तो खाली एक analysis वीडियो था मेरा इस dummy phone के उपर iPhone 12 के dummy phone के उपर तो वीडियो दोस्तों आपको कैसा रहागा मुझे जरूर बताना और ऐसे ही वीडियो पाने के लिए चैनल को subscribe करके रखिए और साथी में दोस्तों बेल के आइकन को प्रेस करना मत भूलना और उसको all पे कर देना तो चली दोस्तों फिर इंशाला मैं मिलूंगा आपसे अपने अगले वीडियो में जय हिंद